शे महने से नजर बन जमू कश्मीर के पूर मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती के खिलाफ पब्लिक सेफटी आक्ट के तहएत मामला दर्ज भड़की पीडीपी बोली ये लोकतंत्र की हत्या नागरिक्ता कानून के खिलाफ बिहार में यात्रा निकाल रहे जेनियुएसिव के पूरवध्धक्ष और सीपियाई नेता कनहिया कुमार के काफिले पर 24 घंटों में दूसरी वार पत्राओ सुपोल के बाद अब मधेपुरा में कनहिया के काफिले पर हमला कोई घायल नहीं नागरिक्ता कानून के खिलाफ शाहीन बाग में औरतों का धरना 55 दिन भी जारी प्रदर्शनकारियों को हटाने के लिए सुप्रीम कोट में दायर याचिका पर आज होकी सुनवाई नर्भया गैंग रेप और हत्या के मामले में दोशियों को अलग-अलग फांसी देने की केंदर की याचिका पर सुप्रीम कोट में आज सुनवाई आरविंद केजरिवाल पर शाहीन बाग में प्रदर्शनकारियों को विर्यानी खिलाने वाले बियान पर यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को चुनावा योग ने नोटिस जारी कर जवाब मांगा कश्मीर घाटी में 6 महने से इंटरनेट की बंदी पर खानून मंत्री रविशंकर प्रसाद बोले इंटरनेट मौलिक अधिकार नहीं देश की सुरक्षा भी उतनी ही महत्तपून लोगसभा में धन्यवाद भाशान के दौरान देश के पहले पिएम पंडित नहरू पर पिएम मोधी का हमला कहा पिएम बनने के लिए देश पर एक लकीर खीच दी गई अमेरिकी राष्टपती डॉनल्ड ट्रम का एलागी येमन में अलकाइदा इंदा अरेबियन पेनिंसूला के सरगना खासिम अल्रेमी मारा गया और चीन में कोरोना वायरस से अब तक कम से कम 630 लोगों की मौत मरीजों की संख्या 30,000 के बार भी कोरोना को लेकर भारत ने सतक कताब बढ़ाई चीन में रह रहे तमाम देशों के नागरिकों की भारत में इंट्री बैन चीनी नागरिकों का वीजा भी सस्पेंड